दोस्तो इस वीडियो के अंत मैं आपको बताने माला हूँ फुरी में आप इंडिया होसे स्रिलंका का तीसरा T20 मुकाबला कैसे देख सकते हैं तो दोस्तो पूरा वीडियो अंता तक ज़रूर देखना है intéressant तो दोस्तो आपको बता दू इंडिया उसे स्रिलंका के दूसरे और तीसरे T20 मुकाबले से टोटल आठ खिलाडी बार हो चुग है जिन में हार्दिक पांडय पिर्तविशा सूरे कुमार याद हो इक शान किशन मनीज पांडय समय टोटल आठ खिलाडी शामिल है तो ओई टीम इंडिया से दूसरे T20 मुकाबले में चार प्लेयर डेबू किये जिन में से द्योदत पडिक कल रूतुराजगाय को आठ निती शिराना जैसे खिलाडी शामिल है तो दोस्तो वही दूसरे T20 मुकाबले में टीम इंडिया को हार का सामना करना पड़ा है पिछले 3 साल बार टीम इंडिया पहली बार T20 स्री लंका से हारी है तो दोस्तो आज है तीसरा T20 मुकाबला और तीसरे T20 मुकाबले में टीम इंडिया कौन सी प्लेंग इले उनके साथ मैदान में उतरने वाली है वह इंडिया के टाइम नों सार ये मुकाबला कितने बज़े आने वाला फ्री में आप लाइव कौन से एप पर देख सकते हो तो दोस्तो पूरा वीडियो अंदे तक जरूर देखना और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दवा देना वह तो दोस्तो आप मुझे इस्ट्राग्राम ट्वेली करना वह फॉलो कर सकते हो आपको डिस्क्रिप्चन में मिल जाएगे तो आएए चलो वीडियो स्टाट करते हैं सबसे पहले बात करते हैं टीम इंडिया की प्लेंग 11 तो ओपनिंग के तौर पर रूतु राज गयकवाड और शीकर्दवन ओपनिंग करते हो दिखाई देने वाले है वहीं तीन नमबर बर बैटिंग करने आएंगे द्योधत पड़ी कल चार नमबर की बात करे तो सेंजू सेंसन रहने वाले है वहीं पाँचवे नमबर पर जो खिलाडी रहने वाले है नितिश राना ये पाँच बैट्समेन है बाकी के चे जो बॉलर रहने वाले है चटे नमबर पर भोनेशवर कुमार वहीं साथ वे नमबर की बात करे तो नोदेव सेंगी रहने वाले है यानि की टोटल पाँच बैट्समेन और छे बॉलर के साट टीम इंडिया मैदान में उतरने माली है क्योंकि टीम इंडिया के पास और कोई option नहीं है हार्दिक पांडिया कुर्णाल पांडिया जो कि all-rounder तोर पर शामिल के गए तो दुनों बाहर हो चुके तो वह ही दीपक चेहर भी बाहर isolation में शामिल है तो वही पिर्टविश और सूरे कुमार यादो जैसे खिलाडि भी isolation में है क्योंकि हार्दिक पांडिया कुर्णाल पांडिया कोविड पोजिटिव पाये थे अब देखना यह होगा तीसरा टीटवन्टी मुकाबला काउंसरी टीम जीती है जो टीम जीती की हो स्रीज लेकर जाए क्योंकि स्रीज टीटवन्टी का अभी एक-एक से बराबर है पहला मुकाबला टीम इंडिया जीता था तो वही दूसरा जो मुकाबला है वो स्रीलंका टीम ने जीत लिया था चार विकेट थे तो दोस्तो आपको क्या लगता है तीसरा टीटवन्टी मुकाबला काउंसरी टीम जीती है दोस्तो बात करते हैं फ्री एप की तो फ्री एप जैसे की आप डिस्पले पे देख पा रहे हूं ये दो एप है इसको आपको जाके गूगल से डाउनलोड करने है अगर डाउनलोड करने में कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे इस्टाग्राम पर फॉलो करके डारेट मैसेच कर सकते हैं मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूँ अन्य तो आप मेरे टेलिग्राम चैनल पर जाके लिंक से डाउनलोड कर लिजिए तो दोस्तो इस वीडियों पर इतना है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना थैंक्यू तो मज गाइट फॉर वाचिंग